नमस्कार साथियों, Divya GYAAN के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गिरीश मिश्रा। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि आपकी CTET, UTET, LT भर्ती परीक्षा में जो है आपका जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है लेव वाइगोत्स्की। तो वाइगोत्स्की से संबंधित हम यहाँ पर 30 क्वेश्चन करने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ आपके लिए महत्वपूर्ण सिद्ध होगी। एक पीडीएफ मिली थी मुझे, तो मैंने सोचा आपके साथ इसे शेयर कर लेता हूँ। आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अब इसमें कथन क्या है? अभी कथन ए, शिक्षकों और साथियों जैसे अधिक जानकारी अन्य लोगों के साथ बातचीत शिक्षार्थियों को उनकी समझ और कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए आवश्यक समर्थन और मार्गदर्शन प्राप्त प्रदान कर सकते हैं। अब ये बड़ा क्वेश्चन है, आप इसका इंग्लिश वर्जन आप इधर देख सकते हैं। इसका कारण है, ये कथन था और कारण है सामाजिक संपर्क सीखने और विकास का एक प्रमुख घटक है। तो इसमें देखते हैं कौन सा आंसर इसमें सही होता है। तो पहला ऑप्शन है ए और आर दोनों गलत हैं। दूसरा है ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। तीसरा है ए और आर दोनों सही हैं परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। या फिर चौथा है सही है परंतु आर गलत है, ए सही है परंतु आर गलत है। तो देखिए, शिक्षकों और साथियों जैसे अधिक जानकारी अन्य लोगों के साथ बातचीत शिक्षार्थियों को उनकी समझ और कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए आवश्यक समर्थन और मार्गदर्शन प्राप्त कर सकती है, क्योंकि अधिकार ऐसे करके ये करिए उसे, क्योंकि सामाजिक संपर्क सीखने और विकास का एक प्रमुख घटक है। तो देखिए दोनों सही है और ए बी की सही व्याख्या कर रहा है, तो बी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार, अकॉर्डिंग टू लेव वाइगोत्स्की, देखो ये लेव वाइगोत्स्की ने क्या कहा है, ठीक है। ये जो चार स्टेटमेंट है इनमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो लेव वाइगोत्स्की ने कहा है। तो पहला स्टेटमेंट क्या है, सामाजिक कारक भाषा विकास को प्रभावित करते हैं परंतु संज्ञानात्मक विकास को नहीं। Social factors influence language development but not cognitive development. या फिर संज्ञानात्मक विकास भाषा विकास को सुगम बनाता है, cognitive development facilitates language development. या फिर भाषा विकास और संज्ञानात्मक विकास एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से विकसित होते हैं, language development and cognitive development advance independence from each other. या फिर भाषा विकास संज्ञानात्मक विकास को सुगम बनाता है। तो इसका सही आंसर है डी, भाषा जो विकास होता है उसके द्वारा संज्ञानात्मक विकास सुगम होता है, तो डी ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों के संकलनात्मक योग्यताओं के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
मूर्त पुरस्कार, टेंजिबल रिवॉर्ड्स, सहकर्मी सहयोग, पीयर कोलेबोरेशन, सामाजिक अलगाव, सोशल आइसोलेशन, मानकीकृत पाठ्यक्रम या स्टैंडर्डाइज्ड करिकुलम। तो सही आंसर इसमें है बी, सहकर्मी सहयोग। तो सहकर्मी सहयोग बच्चों के संकलनात्मक योग्यताओं के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसी प्रकार लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार आंतरिक walk, according to Lev Vygotsky theory inner speech क्या है इनमें से? बच्चों के लिए काल्पनिक दोस्तों के साथ संप्रेषण करने का एक तरीका है, संज्ञानात्मक अपरिपक्वता का प्रतीक है, विकासात्मक देरी का संकेत है, बच्चों के लिए अपनी सोच को नियंत्रित करने का एक तरीका है। तो जो लेव वाइगोत्स्की का सिद्धांत है इसके अनुसार जो आंतरिक वाक है या फिर इनर स्पीच है वो होती है बच्चों के लिए अपनी सोच को नियंत्रित करने का एक तरीका, is a way for children to regulate their own thinking. अगला प्रश्न है, निम्न कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें भी वही अभिकथन है और कारण होगा, एसर्शन है और रीजन होगा। तो देखिए, बच्चों में संज्ञानात्मक विकास पर भाषा के प्रभाव पर जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की के दृष्टिकोण में भिन्नता है, कारण है। तो आप कैसे करके पढ़ेंगे? क्योंकि खोज अधिगम में शिक्षक अवसर प्रदान करता है और विद्यार्थी स्वयं जानकारी प्राप्त करने के लिए उन्मुख होते हैं। तो इसमें चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा? तो ए सही है परंतु आर गलत है, ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है, या फिर ए और आर दोनों गलत हैं या ए आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। तो देखो दोनों में भिन्नता है, लेकिन खोज अधिगम में शिक्षक अवसर प्रदान करता है और विद्यार्थी स्वयं जानकारी प्राप्त के लिए उन्मुख होता है। दोनों अलग अलग कथन है। देखो दोनों कथन हैं सही लेकिन एक दूसरे से कोरिलेट कोरिलेशन का नहीं हो रहा है। तो ए और बी सही है, ए भी सही है और आर भी सही है, तो लेकिन दोनों एक दूसरे की व्याख्या नहीं कर रहे, तो बी वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, संरचनावादी सिद्धांतकारों के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं होगा? तो ध्यान रखना नोट है, गलत आंसर पर जाना हमने, सही नहीं होगा। तो क्या है, ज्ञान व्यक्तिपरक होता है, शिक्षार्थी अपने सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में ज्ञान की रचना करते हैं, प्रभावी अधिगम सुनिश्चित करने के लिए शिक्षार्थियों को भारी रूप से प्रेरित करने की आवश्यकता है, या फिर ज्ञान बहुलवादी और बहुविध है। तो सही आंसर इसमें क्या होगा? देखो जो संरचनावादी सिद्धांतकार है तो वो कहते हैं कि प्रभावी अधिगम सुनिश्चित करने के लिए शिक्षार्थियों को भारी रूप से प्रेरित करने की आवश्यकता होती है। Learners need to be extrinsically motivated to ensure effective learning. तो सी वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। बढ़ते हैं आगे। लेव वाइगोत्स्की का मानना था कि विकास कैसा है। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार विकास क्या है? प्रकृति में असंतत है, अनुवांशिक प्रोग्रामिंग का खुलासा है, सीधे परिपक्वता के परिणाम से होता है, सीधे सामाजिक संपर्क के परिणाम से होता है। ठीक है, तो जो लेव वाइगोत्स्की कहते हैं कि सीधे सामाजिक संपर्क के परिणाम से होता है जो है विकास। तो ध्यान रखना, इन्होंने तीन चीज़ें दे रखी है, एस एल सी, समाज की बात करते हैं, लैंग्वेज की बात करते हैं और कल्चर की बात करते हैं। तो डी ऑप्शन इसमें सही होगा, result directly from social interaction.
अगला प्रश्न है, छात्रों को किसी समस्या को हल करने के लिए संघर्ष करते हुए देखने के बाद एक शिक्षक ने उनकी सहायता के लिए उन्हें संकेत और आधे अधूरे हल किए गए उदाहरण दिए। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार यह किसका एक उदाहरण है? तो ध्यान रखना क्या किया है, छात्रों को किसी समस्या को हल करने के लिए संघर्ष करते हुए देखने के बाद एक शिक्षक ने उनकी सहायता के लिए उन्हें, देखो उन्हें कुछ हिंटे दे दिए। टीचर ने क्या किया, सहायता करने के लिए कुछ हिंटे दिए। जैसे अगर कोई बच्चे को आप कोई जैसे प्रश्न पूछते हैं तो उससे तो कुछ चीज़ें आ रही हैं, हल्का सा आप हिंट देते हैं तो बच्चा बता देता है। तो वो हिंट किसका उदाहरण है? मचान है, स्कैफोल्डिंग है, उत्क्रमणीयता रिवर्सिबिलिटी है, श्रृंखला सीरिएशन है, या व्याख्यात्मक शिक्षण है, एक्सपोजिटरी टीचिंग है। तो ये उदाहरण होता है स्कैफोल्डिंग यानी कि मचान का, ये एक प्रकार का क्या है, मचान है। अगला प्रश्न है, किस सिद्धांतकार ने दावा किया कि संज्ञानात्मक विकास एक सहयोगात्मक प्रक्रिया है? Which theorist asserted that cognitive development is a collaborative process. यानी कि इनमें से किस सिद्धांतकार ने कहा है कि संज्ञानात्मक विकास एक सहयोगात्मक प्रक्रिया है? तो आज हमारा जो टॉपिक लेव वाइगोत्स्की का है तो लेव वाइगोत्स्की ही इसका सही आंसर होगा। Ivan Pavlov, B F Skinner और जॉन बी वॉटसन ये नहीं होंगे। तो सही आंसर क्या होगा इसमें? लेव वाइगोत्स्की। सीखने के लिए सामाजिक रचनावादी दृष्टिकोण के महत्व पर जोर देता है, यानी कि socio constructivist approach to learning emphasis on the importance of dot dot dot. तो किस किस पर जो है महत्व देता है, इंपॉर्टेंस देता है? पुरस्कार और सजा पर देता है, मानकीकृत मूल्यांकन पर देता है, सांस्कृतिक संदर्भ पर देता है, या व्याख्यात्मक शिक्षण पर देता है, यानी कि रिवार्ड एंड पनिशमेंट पर देता है, स्टैंडर्डाइज असेसमेंट पर देता है, कल्चरल कॉन्टेक्स्ट पे देता है, या एक्सपोजिटरी टीचिंग पे देता है। तो देखो वाइगोत्स्की हम टॉपिक पढ़ रहे हैं तो तीन तीन चीज़ें ध्यान रखना है, एस एल सी तो यानी कि सोशल, लैंग्वेज, कल्चर, इन तीनों में अगर चीज़ें हैं तो तब ही आप उसे लेव वाइगोत्स्की से जोड़ सकते हैं। तो क्या है सांस्कृतिक संदर्भ एक ही में है देखो, तो कल्चर की बात सिर्फ थ्री वाले में हो रहे हैं तो सी वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, छात्रों के बीच संवाद को प्रोत्साहित करना और मचान प्रदान करना इसके उदाहरण हैं। तो देखो मचान अभी हमने ऊपर पढ़ा था, जो हिंट है, जो आप बच्चों को हिंट देते हैं किसी भी समस्या को सॉल्व करने के लिए, तो वो मचान होता है। तो छात्रों के बीच संवाद को प्रोत्साहित करना और मचान प्रदान करना इसके उदाहरण हैं। तो किसके उदाहरण हैं? Encouraging dialogues among students and providing scaffolding are example of. तो किसके एग्जाम्पल है? समीपस्थ विकास का एक क्षेत्र बनाना, प्रतिक्रियाओं की कंडीशनिंग, सकारात्मक सुदृढ़ीकरण या फिर सीखने का स्थानांतरण। तो सही आंसर है इसका A, creating a zone of proximal development, समीपस्थ विकास का क्षेत्र बनाना, जिसे जेड पी डी बी कहा जाता है, जोन ऑफ प्रोक्सिमल डेवलपमेंट। अगला प्रश्न है, किसने प्रस्तावित किया कि नए ज्ञान का निर्माण बच्चा जो जानता है और जो वह समर्थन यानी कि मचान स्कैफोल्डिंग से जानने में सक्षम है के बीच एक क्षेत्र बनाकर किया जाता है? तो ये भी बात की थी लेव वाइगोत्स्की ने। तो ये सीधा सिंपल आपको आंसर समझ में आया होगा। अब ये भी एक कथन है आपका और जो है इसमें तर्क रीजन है, ठीक है। तो देखिए वाइगोत्स्की के सिद्धांतों पर आधारित महाकक्ष में बच्चों को आपसी अंतःक्रिया व सहयोग करने के बहुत से मौके मुहैया कराए जाएंगे, क्योंकि सीखना एक सामाजिक प्रक्रिया है। तो क्या ए और दो दोनों सही हैं और ए आर की सही व्याख्या करता है, या फिर ए और आर दोनों सही है लेकिन आर सही व्याख्या नहीं करता है ए की, यानी कि ए सही है आर गलत है, या फिर आर और ए और आर दोनों गलत है। तो ऐसा ही नहीं। वाइगोत्स्की के सिद्धांतों पर आधारित कक्षा कक्ष में बच्चों को आपसी अंतःक्रिया और सहयोग करने के लिए बहुत से मौके मुहैया कराएंगे, क्योंकि सीखना एक सामाजिक प्रक्रिया, बिल्कुल सही बात है, एक दूसरे का रीजन भी बन रहा है, तो ए आंसर इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, लेव वाइगोत्स्की का सिद्धांत मुख्यतः डॉट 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 के विकास और डॉट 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 के विकास पर पड़ने वाले व्याख्या प्रभाव की व्याख्या करता है। तो हमने बात की थी, देखो कल्चर जहाँ आएगा, लैंग्वेज जहाँ आएगी, कल्चर जहाँ आएगा, लैंग्वेज जहाँ आएगी और समाज जहाँ आएगा, तो इन तीन तीन चीज़ें जहाँ आएंगी वहाँ पर लेव वाइगोत्स्की की बात होगी। तो इसमें तो है नहीं, इसमें भी नहीं है, इसमें आ रहा है, देखो कल्चर आ रहा है, ठीक, इसमें भी नहीं आ रहा है, तो ये गलत, पहले तीन गलत, इसमें कल्चर आ गया, तो आपने सीधा ये ध्यान रखना, एस सी एल ध्यान रखना, इस सी के आधार पर आप आंसर सही करेंगे। बढ़ते हैं आगे। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार एक अध्यापिका को क्या करना चाहिए? संकेत और इशारे देकर, संकेत और इशारे देकर विद्यार्थियों को उपयुक्त पाड़ या फिर पाड़ को जो स्कैफोल्डिंग भी बोलते हैं, मचान भी बोलते हैं, कहीं पहाड़ भी बोलते हैं, ठीक है। तो क्या कह रहा है, संकेत और इशारे देकर विद्यार्थियों को उपयुक्त पाड़ प्रदान करनी चाहिए, या फिर विद्यार्थियों के बीच सहभागिता और चर्चाओं पर प्रतिबंध लगाना चाहिए, या विद्यार्थियों की अधिगम प्रक्रिया में वयस्कों के पूर्ण अहस्तक्षेप की प्रणाली अपनानी चाहिए, या फिर विद्यार्थियों के व्यवहार को अनुकूलित करने के लिए बारंबार नकारात्मक पुनर्बलन देना चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा A, providing appropriate scaffolding to student by giving hints and cues, यानी कि संकेत और इशारे देकर विद्यार्थियों को उपयुक्त पाठ प्रदान करनी चाहिए। बढ़ते हैं आगे। समकालीन सिद्धांतों के अनुसार किस प्रकार का कक्षा माहौल संज्ञान संज्ञान को सुसाधित करता है? According to contemporary theories what kind of classroom environment facilitates cognition. तो पहला आंसर है, पहला ऑप्शन है मुद्रक संपन्न और संसाधन परिपूर्ण।
भययुक्त और धमकी भरा, या फिर अगम्य और बहिष्कारी, या उपदेशात्मक और पाठ्य पाठ्यपुस्तक केंद्रित। तो सही आंसर इसका होगा मुद्रक संपन्न और संसाधन परिपूर्ण। अगला प्रश्न है, अधिगम के सामाजिक संज्ञानात्मक मत के अनुसार विद्यार्थी किस प्रकार सबसे बेहतर सीखते हैं? According to social cognitive views of learning, students learn best by वयस्कों की निष्क्रिय नकल द्वारा, या फिर अपने वातावरण से सक्रिय संलग्न संलग्नता द्वारा, या फिर व्यवहार के बाह्य अनुकूलन द्वारा, या असंदर्भित जानकारी के कंठस्थीकरण द्वारा। तो सही आंसर क्या होगा इसमें? बी वाला ऑप्शन सही होगा, अपने वातावरण से सक्रिय संलग्न संलग्नता संलग्नता द्वारा। इसी प्रकार से निम्न में से किसे सामाजिक रचनावादी सिद्धांत के रूप में भी जाना जाता है? Who among the following is also known as social constructivist theories. तो ये दी थी थ्योरी, हम टॉपिक ही वही पढ़ रहे हैं, तो लेव वाइगोत्स्की सही आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे। एक कक्षा में विद्यार्थी समूह में कार्य कर रहे तथा प्रत्यय को समझ रहे हैं। शिक्षक यह देखती है कि एक समूह के सभी सदस्य आगे नहीं बढ़ पा रहे, वह उन्हें इशारे व संकेत देकर उनकी सहायता करती है तथा पुनः उन्हें उनके प्रयासों पर छोड़ देती है। कक्षा में कौन से प्रत्यय का प्रयोग हो रहा है? तो देखो हिंट और क्लू, जहाँ पर हिंट और क्लू होगा, एक कक्षा में विद्यार्थी समूह में कार्य कर रहे तथा प्रत्यय को समझ रहे हैं। शिक्षक यह देखती है कि एक समूह के सभी सदस्य आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, वह उन्हें इशारे व संकेत देकर उनकी सहायता करती है तथा पुनः उन्हें उनके प्रयासों पर छोड़ देती है। कक्षा में कौन से प्रत्यय का प्रयोग हो रहा है? तो देखो हिंट और क्लू जहाँ से आ जाएगा तो आप सीधा सीधा आंसर लगा देना स्कैफोल्डिंग या पाड़ पे, ठीक है, या फिर इसे मचान भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, भाषा व सोच का विकास क्या होता है? एक वाइगोत्स्की के अनुसार, आप वाइगो वैसे भाषा व सोच है ये वाइगोत्स्की के अनुसार अलग है और पियाजे के अनुसार अलग है। जब पियाजे वाला टॉपिक बताएंगे तो उसमें बताएंगे भाई हम वाइगोत्स्की पर आ रहे हैं। तो भाषा व सोच का विकास क्या है? एक दूसरे से स्वतंत्र होता है, सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ से स्वतंत्र होता है, या फिर एक दूसरे से परस्पर जुड़ा है क्योंकि दोनों एक दूसरे को असंख्य रूप से प्रभावित करते हैं, या फिर केवल अनुवांशिकता से प्रभावित होता है न कि पर्यावरणीय कारण से। तो देखिए भाषा व सोच क्या होता है, एक दूसरे से परस्पर जुड़े होते हैं क्योंकि दोनों एक दूसरे को असंख्य रूप से प्रभावित करते हैं। Is inter related since they interact in myriad ways to influence each other. जबकि पियाजे कहते हैं कि भाषा और विकास एक दूसरे से जो है स्वतंत्र नहीं है करके, ठीक है। बढ़ते हैं आगे।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्न में से किसका मानना है कि मानवीय गतिविधियां सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में विकसित होती हैं और उन परिप्रेक्ष्यों से हटकर उन्हें समझा नहीं जा सकता है? तो पहला ऑप्शन है जेरोम ब्रूनर, दूसरा है डेविड ओसोबेल, जीन पियाजे या लेव वाइगोत्स्की। तो ध्यान रखना, मानवीय गतिविधियां सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में विकसित होती है और उन परिप्रेक्ष्यों से हटकर उन्हें समझा नहीं जा सकता। तो ये कथन है, ये कथन है जीन पियाजे का। तो इस पर कंफ्यूज मत होना, ये लेव वाइगोत्स्की नहीं होगा। जीन पियाजे का ये क्या है, एक प्रकार का स्टेटमेंट है कि मानवीय जो गतिविधियां होती है, ठीक है, सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में तो विकसित होती हैं और उन परिप्रेक्ष्यों से हटकर उन्हें समझा नहीं जा सकता है। यानी कि human activities takes place in culture setting and they can not be understood apart from those setting. और ये बात वैसे लेव वाइगोत्स्की ने भी की, सांस्कृतिक की बात है। तो वैसे जहाँ पर इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे नहीं, ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि सांस्कृतिक की बात जो है वाइगोत्स्की भी करते हैं, जीन पियाजे भी करते हैं। बढ़ते हैं आगे। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों की संज्ञानात्मक क्षमता पर अपने से अधिक योग्य व्यक्तियों के साथ अंतःक्रिया का क्या प्रभाव पड़ता है? तो उसमें कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, सुसाधित होती है या फिर घटती है। तो जो प्रभाव पड़ता है वो है फैसिलिटे फैसी फैसिलिटेटेड यानी कि सुसाधित होती है। तो सी आंसर इसमें सही होगा। बढ़ते हैं आगे। जब एक शिक्षिका को जब एक शिक्षिका एक बच्चे को व्याख्यान देने की बजाय अलग अलग इशारे देकर सही उत्तर की तरफ ले जाती है, तब यह मदद क्या कहलाता है? ठीक, इशारे दे रहा है तो आपने देखो ध्यान रखना पार्ट, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जहाँ मचान, पार्ट या स्कैफोल्डिंग इसे हम कह रहे हैं, तो अगर हिंट दिया जा रहा है कहीं पर जो है चीज़ों को सीखने के लिए, तो वो अपने आप में पार्ट या मचान होगा। इसी प्रकार लेव वाइगोत्स्की के अनुसार स्ववाक या फिर प्राइवेट जो स्पीच होती है जो हमारी सोच और व्यवहार को दिशा देती है, डॉट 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 कहलाता है तथा उसे डॉट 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 किया जाना चाहिए। तो क्या कहलाती है? प्राइवेट स्पीच यानी कि निजी संवाद कहलाती है। और उससे क्या करना चाहिए? उसे प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, यानी इनकरेज किया जाना चाहिए। तो यह ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, एक सामाजिक रचनात्मक कक्षा में शिक्षक को डॉट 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 और सामूहिक कार्य को सुगम बनाने के लिए मेज व कुर्सी ऐसी होनी चाहिए, डॉट डॉट डॉट। तो सही आंसर इसका होगा शिक्षक को गतिशील और सामूहिक कार्य को सुगम बनाने के लिए मेज व कुर्सी कैसी होनी चाहिए, जिन्हें खिसकाया यानी मूवमेंट किया जा सके, जिससे बच्चे अपने अकॉर्डिंग, अपनी हाइट के अकॉर्डिंग, अपनी जो है सहूलियत के अनुसार उसे एडजस्ट कर सके। बच्चे अधिक समझ व ज्ञान रखने वाले वालों के साथ अंतःक्रिया करके सीखते हैं। अधिगम का यह सिद्धांत किस पर आधारित है? ये आधारित है लेव वाइगोत्स्की द्वारा दिया गया सिद्धांत। ठीक है, दिए गए सिद्धांत और इस सिद्धांत का नाम क्या है? सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। बढ़ते हैं आगे। लेव वाइगोत्स्की के संज्ञानात्मक विकास के दृष्टिकोण के अनुसार एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? ठीक है, विद्यार्थियों को अंतःक्रिया करने के कम से कम अवसर देने चाहिए, सांस्कृतिक दृष्टांतों का उपयोग बाधित करना चाहिए, विद्यार्थियों को उसके अभिष्टतम गुणों को प्राप्त करने में सहयोग देना चाहिए, या फिर अधिगम को सु, सु ससुम्मत करने के लिए पुरस्कार और दंड का प्रावधान करना चाहिए। तो लो लेव वाइगोत्स्की का सिद्धांत क्या कहता है? वो कहता है कि विद्यार्थी को उसके अभिष्टम गुणों को प्राप्त करने में सहयोग देना चाहिए। तो सी ऑप्शन इसका सही होगा, यानी कि provide scaffold to pro to student to reach their best potential. इसी प्रकार स्नेहा का कद बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, अब वह उसका हाथ उसकी लंबी अलमारी के हैंडल तक आसानी से पहुंच सकता है, जिससे यह बहुत आसानी से अलमारी खोल सकती है। स्नेहा की कद में बदलाव को क्या कहा जाएगा? देखो कोई अलग से हेल्प तो हो नहीं रही है, तो ये तो नहीं होगा। वृद्धि हो रही, बिल्कुल हो रही है। सीखना, अब ये कोई सीखना नहीं है, अनुकूलन भी नहीं है। तो सही आंसर क्या होगा इसका? सही आंसर होगा इसका वृद्धि, ग्रोथ हो रही है। ठीक है, क्योंकि ग्रोथ क्या होती है? जो फिजिकल एस्पेक्ट जब किसी चीज़ का बढ़ता है तो उसे हम ग्रोथ कहते हैं। अगला प्रश्न है, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार डॉट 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 चिंतन और अधिगम सिद्धांत प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पुरस्कार और दंड, सांस्कृतिक उपकरण, समान योग्यता समूह निर्माण या अग्रिम आयोजक। तो देखिए लेव वाइगोत्स्की है तो एस सी एल, एस यानी सोशल, सी यानी कल्चर, तो कल्चर की बात हो रही तो बी ऑप्शन इसमें सही होगा। बढ़ते हैं आगे। आज का अंतिम प्रश्न है, लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत में यह योजना जिसमें अध्यापिका विद्यार्थियों के लिए सवालों को सरलीकरण करती है, उन्हें संकेत देती है और सवाल को हल करने के लिए प्राथमिक चरण बताती है ताकि वे दी गई समस्या के समाधान को खोजने में आने वाली बाधाओं को पार कर सके, क्या कहलाता है? तो सिंपल सी बात है, अगर कोई क्या कर रहा है आपका जो है <coughs> क्लू दे रहा है, हिंट दे रहा है, तो हम उसे स्कैफोल्डिंग या पाड़ भी कहते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आज हमने जो लेव वाइगोत्स्की हैं इनके सिद्धांत पर आधारित जो है कुछ कॉन्सेप्ट पर आधारित क्वेश्चन किए। उम्मीद करता हूँ अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन आता है आपके CTET एग्जाम में, UTET एग्जाम में या फिर एलटी भर्ती परीक्षा में, कोई भी शिक्षण एग्जाम में लेव वाइगोत्स्की से संबंधित क्वेश्चन आएगा, तो आप एक चीज़ ध्यान रखना, एस सी एल, एक चीज़ ध्यान रखना, S C L, S C L का मतलब सोशल कल्चर लैंग्वेज। इन तीनों की बात कौन करते हैं? लेव वाइगोत्स्की करते हैं। और इनका जो है एक सिद्धांत है जेड पी डी, ठीक है, यानी कि जेड पी डी क्या होता है? कोई व्यक्ति जो है अपने प्रयास से कितना कर सकता है और किसी दूसरे के प्रयास से जितना कर सकता है, तो उन दोनों के बीच के हिस्से को बोलते हैं ZPD। और तीसरा था स्कैफोल्डिंग या फिर पहाड़ बोल रहे थे उसे या मचान कह रहे थे कि किसी समस्या को हल करने के लिए जो हिंट या संकेत दिए जाते हैं। तो ये तीन चीज़ें हैं जो है लेव वाइगोत्स्की के चीज़ के जो है थ्योरी पर आधारित होती है। SCL की बात करेगा, ZPD की बात करेगा और स्कैफोल्डिंग की बात करेगा। कौन? ये करेगा लेव वाइगोत्स्की। तो दोस्तों आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, उपयोगी सिद्ध हुआ होगा। ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। मिलते हैं अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।